नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तो आज की वीडियो में हम आपको बेहदी सक्तिशाली उपाय बताने वाले हैं इस उपाय को केवल आप तभी करें जब आपके पास इसके अलावा कोई और चारा ही न बचा हो दोस्तो कभी कभी व्यक्ति अपने जीवन में कारण वे अकारण शत्रूता पैदा कर लेता है यानि कि चाहे न चाहे उसके जीवन में शत्रू आही जाते हैं कभी कभी शत्रू इतने ताकतवर होते हैं कि उनके आगे हमारी हर प्रकार के परियास भी विफल हो जाते हैं किसी को बुरा लगा हो, उसके कारण बने हुए शत्रू, ऐसे होते हैं, जो कि हमें पता भी नहीं चलता है, और वे शत्रूता निवाते हैं, यह बात और है, कि उन लोगों को जब ही कोई गलत कारे करते हैं, तो उसका परिनाम भोगना ही होता है, लोग मानते हैं कि उन्हें इसका कोई परिणाम नहीं भोगना होगा लेकिन आप जो भी कर्म अच्छा या बुरा अपने जीवन में करते हैं उसका परिणाम तो आपको भोगना ही होता है आज नहीं कि तो कल आपको उसका परिणाम अवश्य ही भोगना होगा उसी प्रकार से यदि कोई व्यक्ति गलत करिया करता है गलत मंसाशे करता है तो उसका परिणाम उसे भोगना पड़ता है लेकिन दोस्तो कभी-कभी हम सही होते हैं लेकिन फिर भी हमारे कई दुस्मन यानि कि शत्रू बन जाते हैं ऐसी स्थिती में कई बार शत्रू इतना ताकत पर होता है कि हमारा पूरा परिवार तक भी रास्ते पर आने के कगार पर हो जाता है इसलिए दोस्तों जब आपके पास कोई और चारा ना बचे तो आप इस पलता हाथ नहीं लगती है हमेसा ही आप सफल होते हैं आपके सभी शत्रू गुठने टेक देते हैं लेकिन आज की वीडियो को शुरू करने से पहले हम आपसे एक अनुरोद करना चाहेंगे कि अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप पहले से सब्सक्राइब भी अवश्य कर लें क्योंकि हम हर उजलाते रहते हैं ऐसा ही चबरदस उपाए जिनसे आप अपने जीवन को शुक्मई बना सकते हैं और जी सकते हैं एक शुक्मई जीवन दोस्तो आप से पहले भी हमारे चैनल पर बहुत से ऐसी वीडियो है जिसम उन सबी से ज़्यादा सकती शाली है बलकि आज की वीडियो में हम आपके एक मंतर भी बताएंगे लेकिन इन मंतरों का केवला तभी इस्तमाल करें जब आपके पास कोई और चारा ना बचें दोस्तों इस उपाए में आप अगर मंतर का जाब नहीं भी करते हैं तो इसका प अरतित दिन तोयलेट करना है जितनी बार आप इस क्रिया को दोराएंगे उतना ही ज़्यादा आपका शत्रू तरप उठेगा और चारो तरप से दीरे दीरे खत्म होने लगेगा हर प्रकार से उसका शक्ती हीन होती जाएगी और आपको परेशान करना छोड़ देगा इस क् से शत्रू का दिमाग ही काम करना बंद कर देता है और वह कुछ भी सोचने समझने की शक्ती में ही नहीं रहता है कि किस प्रकार से मैं फला फला व्यक्ती को परेशान करू या उसको नुक्सान पहुचाओ इसलिए वह अपनी सभी किरियाओं को बंद कर देता है और आप अपने आपसे इतना दूर करना चाहता हूँ उसे इतनी हानी पचाना चाहता हूँ अपने मन में सोचते हुए उस ब्यक्ती के नाम पर ही टोईलेट कर दे दोस्तों आप देखेंगे कि आपके जीवन से वेट सत्रू बिलकुली अंत कर देगा अगर आपके सत्रू एक से जै बजरंग बली जै मातादी जै मालचमी